Hello students, good morning. कैसे आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। तो हम लोग जो है अपने थर्ड नंबर चैप्टर को सिंथेटिक फाइबर को एंड कर लिया था। अब हम लोग अपने एक न्यू चैप्टर को स्टार्ट करें जो कि हमारा केमिस्ट्री का एक चैप्टर है जिसका नाम है Metals and Non-Metals. इस चैप्टर में हम लोग metals and Non-Metals के बारे में पढ़ेंगे, इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे, इसके केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे। साथ ही साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि जो हमारा पीरियोडिक टेबल है उसमें कितने Metals हैं, कितने Non-Metals element हैं, इसके बारे में भी हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे नॉलेज को गेन करते चलेंगे। तो अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखा तो प्रीवियस क्लासेस भी जाके ज़रूर से देख लीजिएगा। जो प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से जाके आप लोग ईजिली देख सकते हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए हम लोग अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज जो है हम लोग अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं Metals and Non-Metals का। तो जैसे हम लोग करते आ रहे हैं कि हमारा जो टॉपिक का पॉइंट रहता है उसको सबसे पहले क्लियर करते हैं, तो इसी को हम लोग करेंगे। सबसे पहले मेटल के बारे में जानेंगे, फिर नॉन मेटल के बारे में जानेंगे, फिर एक एक करके सबके फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज़ को भी जानते चलेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं Metals क्या होता है। सबसे पहले देखते हैं कि ये मेटल वर्ड जो है वो ड्राइव हुआ है एक ग्रीक वर्ड से जो कि है मेटलन। कौन से वर्ड से ड्राइव हुआ है? मेटलन नाम के ग्रीक वर्ड से जो है, मेटलन वर्ड से जो है ये मेटल जो वर्ड है वो ड्राइव हुआ है, जिसका मतलब होता है एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम ग्राउंड, मतलब ग्राउंड के अंदर से निकालना। ठीक है, जो बेसिकली हम लोगों को मेटल मिलता भी है जो कि ओर्स के फॉर्म में होता है वो ग्राउंड में ही होता है। ठीक है, इस कारण से ये जो मेटलन है उसका भी मतलब क्या होता है, एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द ग्राउंड. इस कारण से इसी वर्ड से मेटल वर्ड जो है वो ड्राइव किया गया है। ठीक है, जैसे क्या क्या हो गया Metals में, आयरन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया। हम लोग अपने आसपास जो है ना, यहाँ तक कि अपने घर में भी हम लोग बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं। ठीक है, जैसे आप लोग ग्लास को देखते होंगे, वायर देखते हैं, ठीक है, आ, ए, साथ ही साथ जो है गोल्ड देखते होंगे, सिल्वर देखते होंगे, कॉपर देखते होंगे, तो ये सारे के सारे जो Metals ही हैं। तो चलिए एक बार इसके डेफिनेशन को भी देख लेते हैं। Everything around us is categorized into either material and non-material. हम लोगों के आसपास जितने भी कुछ होते हैं उनको हम टू पार्ट्स में कैटेगराइज कर सकते हैं। जितने चीज भी होते हैं जिनको हम लोग देखते हैं उसको हम लोग नॉन मेटल और मेटल में कैटेगराइज कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमको पता चला कि हम लोग सब्सटेंस को कितने टाइप में कैटेगराइज कर सकते हैं, टू, एक मेटल और एक नॉन मेटल, मेटल और नॉन मेटल। तो अब देखते हैं मेटल होता क्या है। तो देखिए, Metals, those materials which possess the characteristic of being hard, shiny, malleable, ductile, etc. are called metals. Means एक ऐसा सब्सटेंस जो कि हार्ड होगा, जिसके पास शाइनिंग होगा, जो डक्टाइल होगा, मेलिएबल होगा, ये सारे गुण जिसमें होंगे वो क्या होगा, मेटल होगा। टेंशन मत लीजिए, ये सारे वर्ड के बारे में हम लोग जैसे जैसे आगे चलेंगे वैसे वैसे आप लोगों को पता चलता जाएगा, ठीक है। तो ये था मेटल का डेफिनेशन। इसके एग्जाम्पल में क्या क्या हो सकते हैं, आयरन हो सकता है, gold, silver, copper, aluminium etcetera, ठीक है। ये सारे के सारे और भी बहुत सारे metals होते हैं, लेकिन हम लोग कुछ कुछ जो है एग्जाम्पल याद रखने होते हैं, तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिख दिया। नेक्स्ट है नॉन मेटल। क्या है नॉन मेटल? देखिए, एन एलिमेंट और substance that is not a metal called non metal. ये तो बिल्कुल ही सिंपल है, जो मेटल नहीं होगा वो क्या होगा, नॉन मेटल होगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक वर्ड आता है मेटलॉइड, इसको देख के घबराइएगा नहीं। मेटलॉइड जो होता है वो एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो metals के भी प्रॉपर्टीज को कंटेन करता है थोड़ा बहुत, और थोड़ा बहुत नॉन मेटल के कम, जो प्रॉपर्टीज होते हैं उसको भी कंटेन कर लेता है, इस कारण से उसको बोलते हैं मेटलॉइड्स, ठीक है। चलिए देखिए इसके एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे, carbon, oxygen, chlorine, fluorine, sodium, ये सारे के सारे जो हैं इस नॉन मेटल के एग्जाम्पल हो जाएंगे। अब हम लोग इसके पहले फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम लोग चलेंगे इसके केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में। तो देखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज में metals are solid at room temperature. जो metals होते हैं, क्योंकि हमने यहाँ भी पढ़ा था इसके डेफिनेशन में कि वो हार्ड होते हैं, तो बेसिकली जो मेटल जो रूम टेम्परेचर नॉर्मल सा टेम्परेचर होता है उस पे जो metals होते हैं वो क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस केसेस भी हैं, जैसे कि हम लोग देखते हैं मरकरी, जिसको आप लोग थर्मामीटर वगैरह में भी देखते होंगे, वो रूम टेम्परेचर में भी क्या दिखता है, लिक्विड दिखता है, ठीक है। तो आपको एक्सेप्शन जरूर से करके याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, metals are hard and strong but sodium and potassium are soft. हम लोगों को पता है कि जो metals होते हैं वो तो हार्ड होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, हार्ड होते हैं, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है। तो सोडियम एंड पोटेशियम वो इतने ज्यादा सॉफ्ट होते हैं कि इसको हम लोग आसानी से नाइफ से कट कर सकते हैं, ठीक है। तो एक्सेप्शंस जरूर याद होने चाहिए। नेक्स्ट देखिए, metals are malleable, यहाँ पे भी था मेलिएबल। अब मेलिएबल का मतलब क्या होता है, means can be beaten into thin sheet और फॉइल्स, मतलब जिसको हम पीट पीट के, हैमर से पीट पीट के पीट पीट के पीट पीट के बहुत ही पेपर लाइक बहुत ही थिन जो है ना सीट बना लेते, पेपर के जैसे काफी ज्यादा थिन जो है सीट बना लेते हैं। तो इसी प्रॉपर्टीज को बोलते हैं malleability. क्या बोलते हैं, malleability. तो ये जो प्रॉपर्टीज होता है वो कंटेन करते हैं कौन, metals. इसको याद रखना है। मेलिएबल मतलब क्या हुआ, पीट पीट के पीट पीट के पीट पीट के पीटते जाओ पीटते जाओ पीटते जाओ और पीट पीट के बहुत ही पतला सा जो है एक थिन सीट बना लीजिए पेपर लाइक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसमें भी एग्जाम एक्सेप्शंस हैं, sodium and potassium. Sodium and potassium बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, इस कारण से इसको हम पीट पीट के पीट पीट के ज़्यादा थिन सीट में चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। Next, metals are ductile. Metals क्या होते हैं? डक्टाइल। अब ये डक्टाइल क्या होता है लिखा हुआ है, कोई बात नहीं। Can be drawn into wires, जिससे हम लोग बहुत ही पतला सा वायर्स बना सकते हैं, बहुत ही पतला सा। और ये दिखने में सिर्फ पतला होता होता बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। तो जो Metals होते हैं उनके पास डक्टाइलनेस भी होता है, मतलब वो डक्टाइल भी होते हैं, उनसे हम बहुत ही थिन वायर, बहुत ही छोटा सा, मतलब बहुत ही जो ना थिन वायर भी उससे बना सकते हैं, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग भी होता है। लेकिन लेकिन हमने पीछे से ही पढ़ा कि सोडियम क्या है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, इस कारण से इसको ना ही पीट के ज़्यादा थिन सीट बना सकते हैं, ना ही इससे हम लोग जो है वायर्स बना सकते हैं। तो इसके भी एक्सेप्शन में क्या आ गया, सोडियम एंड पोटेशियम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Metals are sonorous. Metals क्या होते हैं, सोनरस मीन्स उससे जो साउंड क्रिएट होता है जब उसको हम लोग बीट करते हैं या फिर थ्रो करते हैं या फिर आ, उसको स्टक कर, या रिंगिंग करते हैं, तब हमको जो है उससे कुछ ना कुछ साउंड भी क्रिएट होता हुआ प्रतीत होता है, महसूस होता है, ठीक है। जैसे आप लोगों के पास जो स्टील एल्यूमिनियम का या फिर जो आ, कोई सा भी Metals होगा, उसको आप लोग जब रिंग करेंगे, स्टक करेंगे, मारेंगे, पीटेंगे, तो इससे क्या होगा, एक तरीके का जो ना आपको साउंड सुनने को मिलेगा। जैसे कि आप लोग देखते होंगे कॉइन्स वगैरह, कॉइन्स वगैरह जब गिर जाती हैं तो उनसे भी आवाज़ें निकलती हैं, ठीक है, तो वो भी Metals होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, Metals are good conductor of heat and electricity. Metals जो होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी को काफ़ी अच्छे से कंडक्ट करने दे, कंडक्ट करता है और साथ ही साथ हीट को भी बहुत अच्छे से कंडक्ट करता है, मीन्स अपने से होके पासेस होने देता है इलेक्ट्रिसिटी को भी और हीट को भी। कौन? Metals, ठीक है। देखिए, silver and copper are the best conductor of electricity. जो सिल्वर एंड गोल्ड होते हैं, गोल्ड भी बहुत अच्छा जो है इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करता है, पासेस होने देता है। अब जो हम लोग बेसिकली वायर्स देखते हैं ना, वो वायर्स सिल्वर या गोल्ड के नहीं होते, वो कॉपर या एल्यूमिनियम के होते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि हम लोग सिल्वर या फिर जो गोल्ड है उसके वायर यूज क्यों नहीं करते हैं। अब उसका वायर यूज करेंगे, एक तो पहली बात यह आती है कि वो तो एक्सपेंसिव होते हैं, अगर हमने उसका वायर बना भी लिया तो पता चला अगले रोज ही वो पार हो गया और सभी अपने घर में बोलेंगे मेरे पास तो सोना है, सोना है।
इसी कारण से अब चूंकि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है ना, और एक्सपेंसिव होने के कारण से उसका हम लोग यूज़ नहीं करते हैं। जो कॉपर और एल्यूमिनियम होता है वो ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता है, चीपर रेट पे हमको मिल जाता है। इस कारण से जो कॉपर एंड एल्यूमिनियम है उसका हम लोग इलेक्ट्रिसिटी वायर्स के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। और एक बात, जो हीट कैसे, हीट के बारे में हम लोग कैसे समझेंगे, जैसे आप लोग जो है अपने किचन रूम में यूटेंसिल्स देखते होंगे, यूटेंसिल्स को जब आप लोग फ्लेम पे रखते हैं तो फ्लेम पे रखने के बाद कुछ टाइम तक छोड़ दीजिए, फिर उसको टच कीजिए, बहुत अच्छा महसूस होता है ना। अब हमने जो फ्लेम दिया था वो तो उसके सेंटर पार्ट को दिया था, लेकिन वो हिट जो है बाकी के पोर्शन को भी क्या कर रहा है, गर्म कर दे रहा है। वो जो, अ, फ्यू, अ, वो जो, अम, फ्लेम है वो क्या कर दे रहा है, बाकी के पोर्शन को भी हिट कर दे रहा है। मतलब यहाँ से हमको पता चलता है कि जो यूटेंसिल्स हैं वो हिट को पासिस होने दे रहा है, तभी तो वो फैल रहा है ना, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है सारे सरफेस पे। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि जो Metals होते हैं वो हीट को भी कंडक्ट करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को भी कंडक्ट करते हैं। जो सिल्वर एंड गोल्ड होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, कॉपर भी बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन जो सिल्वर और, अ, गोल्ड है वो काफ़ी एक्सपेंसिव होने के कारण से उसका हम लोग यूज़ नहीं करते हैं वायर्स के रूप में। जो वायर्स के रूप में यूज़ करते हैं वो किसका करते हैं हम लोग, जो कॉपर होता है और एक एल्यूमिनियम होता है उसका। इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, metals have high density except lithium, sodium and potassium. Metals जो होते हैं बेसिकली उनके पास जो, अ, अब डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी मीन्स आप सिंपल से समझिए कि एक जार लीजिए, जार में एक, अ, मतलब एक जार को आप लोग फुल्ली क्या कर दीजिए, पल्सेस से भर दीजिए या राइस से भर दीजिए या शुगर से, और एक दूसरा जार लीजिए जिसमें आप लोग क्या कीजिए, अ, कोई सा बिस्किट वगैरह है उससे भर दीजिए उसको, ठीक है। तब आप लोग देखेंगे कि जो राइस है वो ज़्यादा अमाउंट में आ रहा है और जो दूसरा जार है उसमें बिस्किट कम अमाउंट में आ रहा है। तो बिल्कुल एग्जैक्टली जो डेंसिटी होता है वो भी यही होता है। मतलब है कि स्पेस में कितने अमाउंट ऑफ पार्टिकल्स प्रेजेंट है उसी को हम लोग बोलते हैं डेंसिटी। एक पर्टिकुलर एरिया में कितने अमाउंट में जो डेंस, अ, पार्टिकुलर है, पार-, अ, पार्टिकल्स हैं वो प्रेजेंट हैं। जितने ज़्यादा पार्टिकल प्रेजेंट होंगे उनका जो डेंसिटी होगा वो उतना ज़्यादा होगा, जितने कम पार्टिकल प्रेजेंट होंगे उनका जो डेंसिटी होगा वो काफ़ी कम होगा। समझ में आ गया? तो जो Metals होता है, Metals जो होते हैं वो बहुत हाई डेंसिटी के होते हैं, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है। क्या? सोडियम, पोटेशियम और लिथियम काफ़ी, अ, ये सोडियम पोटेशियम तो खैर सॉफ्ट ही होता है, ऐसे भी समझ सकते हैं। और इसमें एक एक्स्ट्रा आ जाता है लिथियम। लिथियम भी जो है वो काफ़ी कम डेंसिटी वाला होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, metals have metallic lustre means shine. Metals के पास क्या होता है, खुद का साइन होता है, ठीक है। जैसे आप लोग देखते होंगे गोल्ड को, सिल्वर को, कॉपर को, एल्यूमिनियम को, वो काफ़ी ज़्यादा साइन करता हुआ दिखता है। लेकिन वही हम बात करें एक वुड की, एक जो है कांच का ग्लास होता है उसकी, उसमें साइन दिखता है? नहीं दिखता है, मतलब वो नॉन मेटल है। जो सिल्वर गोल्ड आयरन वगैरह हो गया उसमें हमको शाइनिंग दिखता है, मीन्स वो क्या हो गया, metals हो गया। तो metals के पास खुद का साइन भी होता है, मतलब वो चमकता है लाइट के रिफ्लेक्शन से। नेक्स्ट है metals have metallic lustre mean shine, metals have high melting and boiling point. अब इसका डेंसिटी ही बहुत ज्यादा, मीन्स इसके अंदर जो पार्टिकल प्रेजेंट होंगे वो काफी ज्यादा प्रेजेंट होंगे। अब पार्टिकल काफी ज्यादा क्लोजर प्रेजेंट होंगे तो उनके बीच जो, उनके बीच जो इंटरेक्शन फोर्स लग रहा है, उस इंटरेक्शन फोर्स को तोड़ने के लिए भी तो हमको बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर चाहिए, तभी तो उसको तोड़ सकते हैं ना। इस कारण से जो metals का जो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट होता है, मतलब उसको मेल्ट करने का, गलाने का, लिक्विड फॉर्म में लेके आने का, और, अ, बॉइलिंग पॉइंट, उस मेल्टिंग, अ, एक तो उसका मेल्टिंग पॉइंट ही काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाएगा, उसमें हम और ज़्यादा हीट देंगे तभी तो वो बॉयल होगा ना। तो इस कारण से जो metals होते हैं, metals के बॉइलिंग एंड मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं। लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है, क्या? Sodium, potassium, mercury and गैल-, गैलियम, ये सारे के सारे एक ऐसे metals हैं जो कि जिनके की melting point and boiling point दोनों ही लो होते हैं। इसमें जो गैलियम होता है ये इतना ज़्यादा, आ, इसका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है कि ये रूम टेम्परेचर पे ही मेल्ट होना शुरू हो जाता है, ठीक है, गैलियम। तो ये थे हमारे metals के फिजिकल प्रॉपर्टी जिसको हमने देख लिया। इसके जस्ट अपोजिट आ जाएंगे, इसके जस्ट अपोजिट आ जाएंगे हमारे Non-Metals, ठीक है। आ, Non-Metals के बारे में भी हम लोग देख ही लेंगे, ठीक है। तो आपको इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे, अ, जब नॉन मेटल को मैं पढ़ा दूंगा तो वहां से आप लोग आसानी से डिफरेंस भी इसमें बता सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने नौ, अ, टोटल जो है नौ डिफरेंस, अ, नौ प्रॉपर्टीज को बताया है, तो जाहिर सी बात है नॉन मेटल में भी ये नाइन प्रॉपर्टीज बनेंगे। तो अब ये दोनों में नाइन नाइन है, इसमें आप लोग जो है आसानी से इसके बीच का डिफरेंस भी बता सकते हैं, ठीक है। बस Non-Metals में क्या करते जाना है, not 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 लगाते जाना और उसमें जो एक्सेप्शंस हैं उनको बस याद रखने हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में नॉन मेटल के फिजिकल प्रॉपर्टीज के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।